Hello friends, welcome to MECHANICAL TECH HINDI। Friends, वैसे तो Chain cleaning and lubrication के ऊपर में इससे पहले आपने कई सारे वीडियोस को देखा होगा, लेकिन आज के इस वीडियो का मकसद Chain cleaning के प्रोसेस को आसान बनाना है। एक तरफ जहां आसानी से हमारे bike का जो chain है वो क्लीन भी हो जाए, लेकिन अच्छी तरह से क्लीन हो जाए, टाइम कम लगे, एफर्ट कम लगे, कम मेहनत में ये सब हो जाए, और इसमें आपकी हेल्प करेगा ये Chain Cleaning Brush. देखो, बहुत से लोग अपने bike की chain को क्लीन करने के लिए टूथब्रश का यूज करते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूं कि क्यों आपको टूथब्रश के जगह में ये जो Chain Cleaning Brush है इसे यूज करने चाहिए, ये कितना ज़्यादा यूजफुल है ये आपको आगे इस वीडियो में जानने को मिलेगा। साथ ही आगे इस वीडियो में आपको Chain cleaning and lubrication का स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस chain को क्लीन करके दिखाने वाला हूं, ताकि आपको अगर डाउट हो किस तरह से chain को क्लीन करना हो इसके बारे में भी अच्छी जानकारी मिल जाए। वैसे इस Chain Cleaning Brush का जो दाम है, जो प्राइस है, वो है जस्ट नवासी रुपए, एटी नाइन रुपीज। जो दो बेस्ट बाइंग लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। तो अगर आपको ये यूजफुल लगे तो दोनों में से किसी भी लिंक पे जाके आप इस प्रोडक्ट को बाय कर सकते हो। और फ्रेंड्स, वैसे भी इससे पहले कई सारे वीडियोस मैंने आपको जो मोटो व्लॉगिंग के गियर होते हैं, इसके अलावा जो राइडिंग गियर्स होते हैं, bike और scooter में सिक्योरिटी के लिए, सेफ्टी के लिए और बाकी कई सारे अलग अलग पर्पस के लिए बहुत सारे यूनिक गैजेट होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं जिनका यूज किया जा सकता है। इन सारे ही प्रोडक्ट के ऊपर में इससे पहले मैंने डिटेल वीडियो बनाया और मैं आपको बताना चाहूंगा कि सारे ही प्रोडक्ट का जो बाइंग लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलने वाला है। तो अगर आपको ये प्रोडक्ट यूजफुल लगे तो आप इन्हें भी ऑर्डर कर सकते हो और आगे इस वीडियो को पूरा जरूर से देखें। साथ ही अगर आप चैनल पे नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। Friends, chain cleaning and lubrication के लिए सबसे पहले ये जरूरी होता है कि हम लोग bike को डबल स्टैंड में खड़ी कर दे, लेकिन आज के टाइम पे बहुत सारे बाइक्स में मेन स्टैंड को नहीं दिया जाता है। जैसे कि मेरे इस bike में भी मेन स्टैंड नहीं है, तो यहाँ पे मैं Moto Jack का हेल्प लेने वाला हूँ। वैसे कुछ दिनों पहले एक वीडियो मैंने आपको Moto Jack को किस तरह से यूज किया जाता है इसके ऊपर मैं उस वीडियो में बताया था। अगर आपको इसका रिक्वायरमेंट है तो इसका भी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो सबसे पहले आप देख सकते हो कि Moto Jack के हेल्प से bike का जो पीछे का चक्का है वो उठ चुका है। अब यहाँ पे मैं आपको chain का कंडीशन भी दिखाता हूँ। आप देख लो कि फिलहाल मेरे bike का chain जो है वो ड्राई आउट हो चुका है, वो थोड़ा सूख भी गया है, उसे क्लीनिंग का और लुब्रिकेशन दोनों चीज़ों का रिक्वायरमेंट है। अब देखो, Chain cleaning के लिए बात आता है कि किस तरह के क्लीनर का यूज़ करें। जैसे कि यहाँ पे मैं मोटुल का जो Chain Cleaner है इसका यूज़ करने वाला हूँ। बहुत से लोग केरोसिन का, पेट्रोल का, डीजल का यूज़ करते हैं, बिल्कुल आप उन्हें भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप इस तरह के किसी Chain Cleaner Lube है इसका भी यूज़ कर सकते हो। मैं इसी का यूज़ करने वाला हूँ, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो, chain को क्लीन करने के लिए ये रिक्वायरमेंट होता है कि अच्छी तरह से जो क्लीनिंग के लिए आप किसी भी लिक्विड का यूज़ कर रहे हो उसे chain का जो इनर सरफेस हो गया, जो आउटर सरफेस हो गया, इसके अलावा जो साइड्स है वहां पे ये जरूरी होता है कि Chain Cleaner को आप बहुत अच्छी तरह से स्प्रे कर दे, क्योंकि ओवर the time in chains में बहुत ज़्यादा गंदगी चारों तरफ से है, वो धूल मिट्टी वगैरह, डस्ट डेब्रिज वगैरह जमा हो जाती है। तो ये जरूरी है कि भाई अच्छी तरह से आप Chain Lube को डाल दो। और देखो एक बार जब आप Chain cleaning करने के लिए जो क्लीनर का यूज़ कर रहे हो, जब उसे आप डाल देते हो तो आप तुरंत ही क्लीन करना शुरू मत करना। आप आराम से दो से लेकर तीन मिनट तक, पाँच मिनट तक वेट करें ताकि अच्छी तरह से जो Chain Cleaner है वो सभी एरियाज में, सभी पोर्शन में पहुंच जाए। अब देखो बात आता है Chain cleaning के लिए, तो बहुत लोग टूथ ब्रश का यूज़ करते हैं, यूज जो टूथ ब्रश होता है उसका यूज़ करते हैं। बिल्कुल देखो आप इसे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन परेशानी बहुत ज़्यादा है। एक तो जब टूथब्रश को यूज़ करके आप chain को क्लीन करते हैं, बहुत से लोग सिंगल टूथब्रश को यूज़ करते हैं, बहुत से लोग दो को जोड़ के एक साथ यूज़ करते हैं, तो एक तो यहाँ पे एफर्ट ज़्यादा लगता है, ज़्यादा मेहनत लगता है, ठीक है। इसके अलावा कई बार जो टूथब्रश है उससे बहुत अच्छी तरह से जो chain है वो साफ नहीं हो पाता है और टाइम ज़्यादा लगता है, साफ भी सही से नहीं होता है। तो इसके लिए बेस्ट है कि आप इस तरह का जो Chain Cleaning Brush है, जिसे स्पेशली बनाया ही इसलिए गया है ताकि chain को क्लीन किया जा सके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका कि यहाँ पे आपको थ्री साइडेड आपको ब्रिजल्स दिखाई दे रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी तरह से chain को क्लीन करते हैं, जो कि मैं आपको अभी आगे शो करने वाला हूं। साथ ही नीचे में आपको जो लॉन्ग ब्रिजल्स दिखाई दे रही है ये sprocket और व्हील को क्लीन करने के लिए होते हैं। अब आप देखो कि कितना आसान है इनके हेल्प से chain को क्लीन करना। जस्ट आप अच्छी तरह से चाहे तो पहले नीचे से ही फिट कर दो, लगा दो, तो एक साथ क्या होता है कि एक साथ chain का तीन साइड, ठीक है, दोनों साइड आप चाहे नीचे यूज कर रहे हो ऊपर यूज कर रहे हो, तो उसके अकॉर्डिंग एक ही बार में आप देखो बहुत आसानी से और बहुत जल्दी बहुत अच्छी तरह से इस Chain Cleaning Brush के हेल्प से जो हमारा chain है वो कम एफर्ट लगा के भी एक साथ जो chain का तीन साइड है वो क्लीन हो जाता है। मिनिमम एफर्ट है, एफर्ट आपको बिल्कुल नहीं लगाना है, ठीक है। जस्ट आप एक जगह से खड़ा कर दो और उसके बाद chain को अगर रोटेट करते जाओगे तो भी ये काम करता है, अपने हाथों को आप मूव भी कर सकते हो। आप देखो बहुत आसानी से ये हो जाता है। साथ ही एक बार आप जस्ट chain में ऊपर से जो Chain Cleaning Brush है इसे लगा दो, इसे यहाँ पे फिट कर दो और उसके बाद इस तरह से व्हील को रोटेट करते हो, chain को रोटेट करते जाओ, तो इससे क्या होगा कि जो ऊपर का पोर्शन है वो भी बहुत कम एफर्ट लगा के बहुत अच्छी तरह से साफ हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, जो Chain Cleaning Brush है उसके साफ करने के बाद रिजल्ट देखो कि कितनी अच्छी तरह से जो chain है वो साफ हो गया है। ये काम ब्रश से हो सकता है जो टूथब्रश है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट लगेगा और हो सकता है कि इतनी अच्छी तरह से वो साफ नहीं हो। आप सेंटर का पोजीशन भी देख लो, यहाँ पे भी आप देख लो कि कितनी अच्छी तरह से Chain Cleaning Brush ने बहुत कम टाइम में बहुत कम एफर्ट लगा के ही इस तरह से कंप्लीट इसे क्लीन कर दिया है। साथ ही यहाँ पे मैं आपको ये भी रिकमेंड करूंगा कि जो आपने Chain Cleaner डाला है, जो केरोसिन पेट्रोल डीजल जो भी डाला है, तो उसे chain से पूरी तरह से ड्राई आउट करने के लिए एक बार आप जरूर से जो कपड़ा है उससे भी लेके जो हमारा chain है उसे अच्छी तरह से साफ कर दे। फ्रेंड्स, chain को क्लीन करने के बाद रिक्वायरमेंट होता है chain को लुब्रिकेट करने का। तो मैं मोस्टली अपने बाइक्स में जो मोटुल का Chain Lube है उसे यूज करता हूं। इसके जगह पे आप चाहो तो गियर ऑयल को भी यूज कर सकते हो, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कभी भी जो जला हुआ मोबिल होता है, जो यूज्ड इंजन ऑयल होता है, उसे यूज नहीं करें, वो chain को और ज्यादा गंदा कर देता है।
वैसे इस bike का जो लास्ट सर्विसिंग हुआ था वहाँ पे ये वाला जो Chain Lube है वो बच गया था, तो फिलहाल मैं इसे ही यूज़ करने वाला हूँ। और यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ कि बहुत से लोग गलती ये करते हैं कि जब भी chain में ल्यूब डालना हो, किसी भी तरह का ऑयल वगैरह को डाल रहे हो, तो इतना ज़्यादा बहुत से लोग ल्यूब को डाल देते हैं कि आप कह सकते हो कि chain को ल्यूब में बिल्कुल पूरी तरह से नहा देते हैं। ये गलत तरीका होता है, इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया था। तो बेस्ट तरीका तो ये होता है कि सेंटर के पोजीशन को पकड़ के आप जेंटल जो चेन स्प्रे वगैरह को यूज़ कर रहे हो या जिस भी चीज़ का आप ल्यूब करने के लिए यूज़ कर रहे हो उससे डालें और बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं डालें। इससे जो chain का ओरिंग होता है, एक्सरिंग होता है, वो कट जाता है, जो chain का लिंक है उससे भी नुकसान होता है। तो जैसा आप यहाँ पे देख भी रहे हो कि जेंटली सेंटर पोजीशन को पकड़ के जस्ट chain को ल्यूब को डाले, बहुत ज़्यादा ओवर लुब्रिकेशन नहीं करे और इससे भी जो chain है वो अच्छी तरह से ल्यूब हो जाएगा। जस्ट सेंटर में आप डाल दोगे तो आपका काम अच्छी तरह से हो जाएगा। तो फाइनली आप देख सकते हो कि जो chain का क्लीनिंग और लुब्रिकेशन का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। पहले chain कैसा दिखाई दे रहा था वो अभी आप देख लो, यहाँ पे मैं पुराना chain आपको दिखा रहा हूँ जब वो गंदा था, और जब अभी आप देख लो कि क्लीनिंग करने के बाद और लुब्रिकेट करने के बाद ये किस तरह का दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स मेरे अकॉर्डिंग तो जो Chain Cleaning Brush है ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। ये बहुत हद तक Chain cleaning का प्रोसेस जो आपका होने वाला है इसे स्मूथ बनाएगा और बहुत ही आसान भी बनाएगा। वैसे मैं पिछले दो साल से इन्हें यूज़ कर रहा हूँ, मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद लगे, इसलिए ये वीडियो बना के मैंने आपकी इसकी जानकारी आपके साथ शेयर की है। तो इससे पहले आपको इसके बारे में पता था कि नहीं पता, ये आप इस वीडियो में कॉमेंट जरूर से करें। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दें ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.